हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दोस्तों पाश्चात्य राजनीतिक विचारक जॉन लॉक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। अगर आप जॉन लॉक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। यह वीडियो आपके तैयारी में और आपके सफलता में निश्चित रूप से बहुत ही सहायक सिद्ध होगी। अगर आप इस वीडियो को देखे रहेंगे और इसमें जो क्वेश्चन दिया है उसको पढ़े रहेंगे तो पेपर में आते ही चुटकियों में आप उसको हल कर लेंगे। यह वीडियो दोस्तों UP TGT, PGT, LT grade, GIC lecturer, NET JRF और यूपीएससी की परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। तो देर न करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सॉल्व करते हैं इसके सवालों को। इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों कि उदारवाद का जनक किसे माना जाता है। ऑप्शन में दिया है Bentham, John Locke, Karl Marx या लास्की। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, जॉन लॉक। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक क्यों माना जाता है? देखिए, जॉन लॉक ने मानवीय विवेक में आस्था, व्यक्तियों के अधिकारों को अनुल्लंघनीय मानना, व्यक्तिवाद, सहमति पर आधारित सरकार, न्यूनतम राज्य, संवैधानिक सरकार, कानून का शासन, बहुमत का सिद्धांत, सत्ता का पृथक्करण, बहुलवाद, सहिष्णुता, संपत्ति का अधिकार, प्रतिनिधि जनतंत्र और स्वतंत्रता जैसी अवधारणाओं का शुभारंभ किया। जॉन लॉक व्यक्ति की स्वतंत्रता के प्रति बहुत जागरूक है। उसने व्यक्तियों को कुशासन के विरुद्ध विद्रोह करने का स्पष्ट अधिकार दिया और राज्य की अंतिम शक्ति व्यक्तियों में निहित माना। इस कारण से जॉन लॉक को उदारवाद का जनक या उदारवाद की आत्मा कहा जाता है। तो आप इसको याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन है, जॉन लॉक का सबसे प्रमुख ग्रंथ इनमें से कौन है? इसमें दिया है रिपब्लिक, लेवियाथन, शासन पर दो निबंध या दास कैपिटल। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, शासन पर दो निबंध। तो आप इसको याद रखेंगे, शासन पर दो निबंध यानी कि Two Treatises on Government John Locke की सबसे महत्वपूर्ण रचना है। इसमें उसने राजा के दैवीय अधिकारों का खंडन किया है। फिर अगला क्वेश्चन है, लॉक के अनुसार मानव स्वभाव के बारे में कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? इसमें दिया है पहला, मनुष्य कोरा जंगली पशु है। दूसरा है, मनुष्य एक नैतिक प्राणी है। तीसरा है, मनुष्य कर्तव्य की पुकार सुनता है। और चौथा है, मनुष्य परोपकारी प्राणी है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इनमें से कौन सा वक्तव्य लॉक के अनुसार मानव स्वभाव के बारे में सही नहीं है? तो पहला नहीं सही है दोस्तों, ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर होगा। मनुष्य कोरा जंगली पशु है, लॉक के अनुसार यह चीज़ नहीं है, ऐसा मानना है रूसो का। जॉन लॉक ने दोस्तों मानव स्वभाव का सकारात्मक चित्रण किया है। उसके अनुसार मानव बुद्धिमान और विवेकशील प्राणी होते हैं और उनमें प्रेम, दयालुता और सहिष्णुता के गुण आदि पाए जाते हैं। मनुष्य दूसरे मनुष्यों के साथ अच्छे संबंध रखते हुए खुशहाल जीवन व्यतीत करते हैं। वे सुख को प्राप्त करना चाहते हैं और दुख से बचना चाहते हैं। मनुष्य एक नैतिक प्राणी है, वह अपने कर्तव्यों की पुकार सुनता है और वह एक परोपकारी प्राणी है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस दार्शनिक के अनुसार जन्म के समय व्यक्ति का मन कोरे कागज की तरह होता है? इसमें दिया है वाटसन, रूसो, अरस्तु और लॉक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर चौथा इसका सही होगा दोस्तों, लॉक। जॉन लॉक के अनुसार दोस्तों जन्म के समय प्रत्येक व्यक्ति का मन कोरे कागज के समान होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, लॉक की प्राकृतिक अवस्था थी कैसी थी, इनमें से बताना है। इसमें दिया है समाजवादी, पूर्व सामाजिक, पूर्व राजनीतिक और ऐतिहासिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, पूर्व राजनीतिक। लॉक की प्राकृतिक अवस्था दोस्तों पूर्व राजनीतिक है, पूर्व सामाजिक नहीं, क्योंकि लोग पहले से ही सामाजिक थे, केवल राजनीतिक नहीं थे, इसीलिए इसको पूर्व राजनीतिक कहा जाता है। लोग समझौते के द्वारा राजनीतिक होते हैं। जॉन लॉक का मानना है दोस्तों कि प्राकृतिक अवस्था प्राकृतिक नियमों से संचालित होती थी तथा यह विधि प्रत्येक व्यक्ति को ईश्वर के द्वारा मिली हुई थी, जो कि विवेक पर आधारित थी। अतः सभी व्यक्ति स्वतंत्र और समान थे, कोई भी किसी की इच्छा पर निर्भर नहीं था। साथ ही किसी को किसी दूसरे व्यक्ति के जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का हानि पहुंचाने या अपने फायदे के लिए प्रयोग करने का अधिकार नहीं था। जॉन लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था परस्पर शांति, सहयोग, समानता तथा पूर्ण स्वतंत्रता की अवस्था थी। प्रत्येक व्यक्ति अन्य व्यक्तियों के अधिकारों का सम्मान करता था। लोग सामाजिक रूप से रहते थे, केवल राजनीतिक नहीं थे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति को किसने व्यक्ति का प्राकृतिक अधिकार माना है? इसमें दिया है अरस्तु, हॉब्स, लॉक और रूसो। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही उत्तर है दोस्तों, लॉक। जॉन लॉक ने दोस्तों जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति को व्यक्ति का प्राकृतिक अधिकार माना है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस संविदावादी विचारक ने दो समझौते करवाए हैं? इसमें दिया है हॉब्स, लॉक, रूसो और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही होगा दोस्तों, लॉक। जॉन लॉक ने दोस्तों दो समझौते करवाए थे प्राकृतिक अवस्था में। पहला समझौता नागरिकों के मध्य होता है, जिसके तहत प्राकृतिक अवस्था का अंत होता है और नागरिक समाज की स्थापना होती है, राज्य का निर्माण होता है। दूसरा समझौता नागरिकों और राज्य के मध्य होता है, जिसके द्वारा एक ट्रस्ट के रूप में सरकार का निर्माण होता है। इस प्रकार लॉक ने राज्य और सरकार में भेद भी किया है। जॉन लॉक का समझौता दोस्तों सामाजिक और राजनीतिक दोनों प्रकार का है और यह सहमति के सिद्धांत पर आधारित है। समझौते का कारण यह था कि प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों को कुछ असुविधाएं थीं, जैसे प्राकृतिक नियम स्पष्ट नहीं थे, प्राकृतिक नियमों और उन पर आधारित नियमों को क्रियान्वित करने वाली कोई संस्था नहीं थी, नियमों की व्याख्या करने वाली संस्था और न्यायपालिका का अभाव था। जॉन लॉक ने दोस्तों राज्य की उत्पत्ति और उसके अस्तित्व का आधार मनुष्यों द्वारा आपसी सहमति से किए गए सामाजिक समझौते को माना है। यह समझौता सभी लोग करते हैं और सब लोग सबके साथ करते हैं तथा समष्टि रूप में प्राकृतिक विधि की व्याख्या करने और उसके उल्लंघन के लिए दंड देने के अपने व्यक्तिगत अधिकारों को समर्पित करने के लिए सहमत होते हैं। समझौता सर्वसम्मत और सर्वकालिक होता है। तो संविदावादी विचारक जॉन लॉक ने दो तरह के समझौते करवाए थे, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लॉक ने किस सिद्धांत का समर्थन किया है? इसमें दिया है असीमित संप्रभुता का, सीमित संप्रभुता का, बिना संप्रभुता का राज्य या सामान्य संकल्प की संप्रभुता का। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, सीमित संप्रभुता का। सीमित संप्रभुता का जॉन लॉक ने दोस्तों सीमित संप्रभुता का समर्थन किया है। जॉन लॉक के समझौते में दोस्तों व्यक्तियों ने राज्य को केवल तीन काम दिए हैं। कौन कौन? पहला है कानून की व्याख्या करना, दूसरा है कानून का क्रियान्वयन करना और तीसरा है कानून का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों को दंडित करना। इसके अलावा सारे अधिकार और सारे शक्ति का उपयोग व्यक्ति स्वयं करते हैं। इस प्रकार जॉन लॉक ने सीमित संप्रभुता के सिद्धांत का समर्थन किया है। सरकार का मुख्य काम है व्यक्ति की संपत्ति की सुरक्षा करना।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लॉक का विश्वास था कि संप्रभु कैसा है, इनमें से बताना है। इसमें दिया है पहला, समस्त कानूनों का प्रमुख कर्ता है। दूसरा है, विद्यमान कानूनों से बंधा हुआ है। तीसरा है, समस्त कानूनों से ऊपर है। और चौथा है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, विद्यमान कानूनों से बंधा हुआ है। लॉक का विश्वास है दोस्तों कि संप्रभु विद्यमान कानूनों से बंधा हुआ है। संप्रभु के पास शक्तियां बहुत सीमित हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन लॉक के राज्य की विशेषता है? इसमें दिया है पहला, राज्य मानव कल्याण का एक साधन है। दूसरा है, राज्य का आधार जन सहमति है। तीसरा है, संवैधानिक राज्य। चौथा है, सीमित सत्ता वाला राज्य। और पांचवा है, उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी वाला इसका सही होगा दोस्तों, उपरोक्त सभी। ये सारी विशेषताएं जॉन लॉक के राज्य की विशेषताएं हैं, आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लॉक के राजनीतिक चिंतन की राजनीति विज्ञान की सर्वश्रेष्ठ देन क्या है? इसमें दिया है जनसहमति, संप्रभुता, क्रांति और शक्ति पृथक्करण। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही होगा दोस्तों, जनसहमति। लॉक के राजनीतिक चिंतन को राजनीति विज्ञान की सर्वश्रेष्ठ देन है जनसहमति। फिर अगला क्वेश्चन है, किसने कार्यपालिका को विधायिका के अधीन रखकर संवैधानिक शासन प्रणाली की नींव रखी थी? इसमें दिया है हॉब्स, लॉक, रूसो और हीगल। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? लॉक इसका सही उत्तर है दोस्तों। व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करने के लिए दोस्तों जॉन लॉक ने शासन के प्रमुख अंगों विधायिका और कार्यपालिका को अलग अलग रखने का समर्थन किया है तथा राज्य की सर्वोच्च सत्ता का स्थान विधायिका को दिया है और कार्यपालिका को ऐसी संस्था माना है जिसमें न्यायिक शक्तियां निहित होती हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, शक्ति पृथक्करण का बीजारोपण किसके विचारों में पाया जाता है? तो लॉक के विचारों में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, लॉक के अनुसार राज्य क्या है? तो लॉक के अनुसार दोस्तों राज्य एक साधन है और साध्य है व्यक्ति। फिर अगला क्वेश्चन है, लॉक के अनुसार सरकार का सर्वोत्तम रूप इनमें से कौन है? इसमें दिया है राजतंत्र, संवैधानिक राजतंत्र, लोकतंत्र या सर्वाधिकारवाद। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही उत्तर है दोस्तों, संवैधानिक राजतंत्र। लॉक के अनुसार दोस्तों सरकार का सर्वोत्तम रूप संवैधानिक राजतंत्र है।